प्रणाम मेरे प्यारे श्रोतागणों, आज मैं कथावाचक अंकुर आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ अमर ज्योति पुस्तक से ली गई कथा चक्रधर। चक्रधर स्वामी का जन्म तो हुआ था गुजरात में, लेकिन उन्होंने काम किया महाराष्ट्र में। उनका जन्म का नाम था हरपाल देव। भड़ौच नगर में उनका परिवार प्रसिद्ध हुआ। पिता राज परिवार के थे और घर धन धान्य से भरा था। जब हरपाल देव 25 वर्ष के थे तो एक बार देवगिरी के राजा ने गुजरात पर हमला किया। हरपाल देव के शरीर में बल था, दिल में स्वाभिमान। उन्होंने बड़ी वीरता से शत्रु का मुकाबला किया और उन्हें वेरुल तक खदेड़ दिया। विजय तो मिली, पर भयानक विपत्ति भी आ पड़ी। हरपाल देव अचानक बीमार हो गए। उनको बचाने की हर संभव कोशिश की गई, लेकिन वह बच न सके। इसके बाद जो कहानी कही जाती है वह अद्भुत है। कहते हैं हरपाल देव के मृत शरीर को शमशान ले जाया जा रहा था। वे अचानक उठ बैठे, मानो गहरी नींद से जागे हों। लोग आश्चर्य से हक्का बक्का रह गए, डर भी गए। ऐसी अनहोनी घटना न किसी ने देखी थी न सुनी थी। लोगों ने सोचा कोई भूत प्रेत है। उसकी परीक्षा करने के लिए उससे तरह तरह के सवाल पूछे जाने लगे, लेकिन उसने सबके सही उत्तर दिए और कुछ बातें तो ऐसी बताई जो हरपाल देव और उनकी पत्नी के अलावा किसी और को नहीं मालूम थी। लोग कहने लगे, हरपाल देव फिर से जीवित हो उठे हैं। उनकी खुशी का ठिकाना ना रहा। हरपाल देव ही बाद में चक्रधर नाम से विख्यात हुए। चक्रधर का शुरू का जीवन बहुत ही साधारण था। भड़ौच के राज परिवार का यह राजपुत्र बड़ी ही रंगीली तबीयत का था। समय पर एक सुंदर स्त्री से उसका विवाह हुआ और जीवन आमोद प्रमोद में बीतने लगा। अमीर युवकों को गुमराह करने वाले दोस्तों की कमी नहीं रहती। चक्रधर भी दोस्त कहलाने वाले ऐसे लोगों से घिरा रहता। जुआ खेलने की आदत भी पड़ने लगी। धीरे धीरे जुआ एक व्यसन बन गया और उसका सारा धन उसमें जाने लगा। जितना वह हारता उतने ही जोश से खेलता। उसको उम्मीद थी कभी न कभी किस्मत पलटेगी, कभी उसका भी दांव लगेगा और उसकी खोई हुई दौलत फिर से वापस आ जाएगी। लेकिन वह दिन कभी ना आया। अब पूंजी खत्म हो गई तो कर्ज का सिलसिला शुरू हुआ। कर्ज का बोझ बढ़ता गया। कर्जदारों ने उसका जीवन जीना मुश्किल कर दिया। उसके पास अब कुछ नहीं बचा था। उसकी समझ में नहीं आता था कि करें तो क्या करें। निराशा के इस अंधकार में आशा की एक ही किरण नजर आती थी, उसकी पत्नी। अभी तक उसको स्वप्न में भी इसका ख्याल नहीं था कि उसका पति जुए में सर्वस्व गंवा बैठा है। चक्रधर ने उसे कभी नहीं बताया था। अब घर जाकर पत्नी को सब कुछ बताने के अलावा कोई चारा नहीं था। उसको इसमें कोई संदेह नहीं था कि पत्नी को दुख चाहे जितना हो वह उसे क्षमा कर देगी और उसकी मदद करेगी। लाचार होकर चक्रधर घर गया और पत्नी को सारी बातें बताकर कहा, इस संकट में केवल तुम मेरी मदद कर सकते हो। अपने गहने दे दो तो कर्ज चुकाकर अपनी जान बचाऊं। उसकी बात सुनकर पत्नी ने कहा, मुझको इसका ज़रा भी ज्ञान होता कि आप इस व्यसन में फंस गए हैं तो मैं आपको बचा लेती, लेकिन आपने मुझसे यह बात छिपा रखी। आप आज मेरे पास आए हैं जब पूरा सर्वनाश हो चुका। तो आप भी सुन लीजिए, गहने मेरे हैं, मेरे माँ बाप ने मुझे दिए हैं, उनके मांगने में भी आपको शर्म आनी चाहिए। मैं अपने गहने हरगिज नहीं दूंगी। पत्नी की फटकार से चक्रधर की आंखें खुली। उन्होंने कभी नहीं सोचा कि इस संकट के समय पत्नी उनकी सहायता करने से इनकार कर देगी। उन्होंने सोचा कि संसार में सब नाते रिश्ते झूठे हैं, सबका संबंध स्वार्थ से है। उसका मन विरक्त हो गया। उसी समय उसने घर त्यागने का निश्चय कर लिया। चक्रधर तीर्थ यात्रा पर निकल गए और घूमते फिरते महाराष्ट्र के पूर्वी भाग के बवाड़ में पहुंचे। वहां उन्हें गोविंद प्रभु नामक संत मिले। उन्होंने चक्रधर को बहुत प्रभावित किया। चक्रधर उनके शिष्य बन गए। गुरु का आशीर्वाद लेकर तपस्या करने के लिए चक्रधर जंगल में चले गए। कहा जाता है उन्होंने सालवर्डी के जंगल में बारह वर्ष तक तपस्या की। यह कोई नहीं जानता कि उन दिनों वे कैसे रहते थे और उनकी दिनचर्या क्या थी। बारह वर्ष गायब रहने के बाद वे वीरगल पहुंचे, इतना ही ज्ञात है। कहा जाता है कि तपस्या पूरी हो गई तो चक्रधर की भेंट उगलीनाथ से हुई, जो बड़े सिद्ध पुरुष कहे जाते हैं। उन्होंने चक्रधर को अपनी सारी विद्याएं सिखानी चाहिए, लेकिन उन्होंने देखा कि वह इतने पहुंचे हुए हैं कि उनको सिखाने लायक कोई विद्या उनके पास नहीं है। चक्रधर रूपवान थे। उनके रूप से प्रभावित होकर उगलीनाथ ने उन्हें वपस्थमिनी विद्या दी। विश्वास था कि इससे मनुष्य कभी बूढ़ा नहीं होता। कहते हैं चक्रधर भी अंत तक युवा रहे। चक्रधर कहते थे कि ईश्वर को पाना है तो सांसारिक सुखों को त्याग कर सन्यासियों की तरह रहना होगा। उन्होंने महानुभाव पंथ चलाया और बहुत से लोग इनके शिष्य बन गए। उस जमाने में धर्म और ज्ञान का ठेका ब्राह्मण आदि उच्च वर्ग के लोगों के हाथों में ही था। आम जनता संस्कृत के ज्ञान से वंचित थी। घमंडी उच्च वर्गीय समाज ज्ञान के जो दो चार रूखे सूखे टुकड़े फेंकता था, उसी पर उन्हें संतोष कर लेना पड़ता था। चक्रधर ने इस अन्याय का विरोध किया। उन्होंने अपने सारे उपदेश आम लोगों की भाषा मराठी में दिए ताकि लोग उन्हें समझ सकें। उनकी रचनाओं के कारण मराठी भाषा को एक नई प्रतिष्ठा मिली। इसी कारण यद्यपि उच्च वर्ग के लोगों ने उन्हें बहुत सताया, फिर भी हजारों लोग उनके द्वारा चलाए गए महानुभाव पंथ में शामिल हो गए। लोगों को उपदेश देते हुए चक्रधर स्वामी भ्रमण करने लगे। धीरे धीरे उनके इर्द गिर्द उनको मानने वाले लोगों की भीड़ बढ़ती गई। महानुभाव पंथ बढ़ता चला गया। लेकिन जैसा कि हमेशा होता है, जैसे जैसे चक्रधर स्वामी लोकप्रिय और प्रसिद्ध होने लगे, उनके विरोधियों और शत्रुओं की संख्या भी बढ़ने लगी। लेकिन वह अपने शत्रुओं का कभी बुरा नहीं चाहते थे। वह स्वयं अहिंसावादी थे। शरीर से तो दूर, मन से भी हिंसा न करने का उनका संकल्प था। एक बार तो किसी ने धोखे से उन्हें विष दे दिया। उन्हें चुपचाप उसकी यातना सह ली, विष देने वालों को बुरा नहीं कहा। चक्रधर स्वामी को कितनी ही पुरानी बातें नापसंद थीं। यह देखते हुए उस जमाने में लोग इतने अधिक रूढ़िवादी और अंधविश्वासी थे कि उनका विश्वास करने के लिए बड़े साहस की ज़रूरत थी। चक्रधर जाति भेद के खिलाफ थे। यज्ञ आदि पर भी उनको विश्वास नहीं था। मुक्ति के लिए तीर्थ यात्रा करना वह आवश्यक नहीं समझते थे। वह कहते थे कि भगवान तो सभी जगह हैं, तीर्थ यात्रा किए बगैर किसी की मुक्ति नहीं हो सकती। इस बात को वह नहीं मानते थे। कहते हैं, काकोस नाम का एक उनका शिष्य था। जब लोग तीर्थ यात्रा पर चल पड़े तो उसकी भी इच्छा हो आए कि उन लोगों के साथ द्वारका की यात्रा करे। चक्रधर स्वामी ने उसको बहुत समझाया कि अपना शरीर ही भगवान का मंदिर है, भगवान के दर्शन के लिए दूसरी जगह जाने की क्या ज़रूरत। पर काकोस में इतनी समझ कहाँ, उसने जिद पकड़ ली। तब चक्रधर स्वामी ने उसे सबक सिखाया। शिष्य जब आंखें मूंदे ध्यान में रत बैठा हुआ था, तब उसे अपने सामने द्वारका नगरी दिखाई देने लगी। उसने देखा कि राजदूत उसे बड़े भारी राजमहल ले लेके जा रहे हैं। अंदर जाकर देखा तो साक्षात प्रभु सामने बैठे हैं। उसके आनंद की सीमा न रही। धीरे धीरे श्री कृष्ण भगवान के स्थान पर स्वयं चक्रधर स्वामी दिखाई देने लगे। तब उसकी समझ में आया कि परमात्मा तो मेरे पास ही है। गुरु की मूर्ति ही परमेश्वर की मूर्ति है। व्यर्थ में तीर्थ यात्रा करके देह को तकलीफ देने की क्या जरूरत है। इस प्रकार चक्रधर स्वामी लोगों को धर्म का सही मतलब समझाया करते थे। सिर्फ कर्मकांड ही धर्म नहीं, और यह उन्होंने अपने उपदेश से, आचरण से अच्छी तरह समझा दिया। सुधार की इन बातों से रूढ़िवादी लोग चिढ़ते थे। धीरे धीरे वे चक्रधर स्वामी के इतने विरोधी हो गए कि उन्होंने राजा के भी कान भर दिए। अब चक्रधर स्वामी को सताने को साजिश में राजसत्ता भी शामिल हो गई। कहा जाता है बुधादित्य के मंदिर में सारे ब्राह्मण पंडित इकट्ठे एकत्र हो गए। उन्होंने चक्रधर स्वामी को बुलाकर सफाई मांगी। वह तो सिर्फ एक बहाना था। उन लोगों में कितने ही दुष्ट थे। वे लोग भला एक पवित्र संत का क्या न्याय करते। पूछताछ का नाटक करके चक्रधर स्वामी के नाक कान काटने की सजा दी गई। तुरंत वैसा ही किया गया। चक्रधर स्वामी तीन दिन तक एकांत में बंद रहे। चौथे दिन वे कुटिया से बाहर आए, लेकिन कैसा चमत्कार, उनका चेहरा पहले की तरह सुंदर हो गया। नाक कान काटने का चिन्ह भी नहीं थे। उनके शिष्य फूले न समाये। हजारों लोगों की भीड़ जय जयकार होती।
करी थी। जिनके नाक कान कटवाए थे वह विद्रोही फिर जैसा का तैसा हो गया है। इसकी खबर पाकर उनके विरोधी लोग जल बन गए। उन्होंने सोचा, अब राजा से इसे सजा दिलवाकर ही खत्म किया जाए। उन्होंने इस मुसीबत को जड़ से दूर करने का संकल्प किया। चक्रधर स्वामी को उनके मख से बाहर घसीटा गया। उनके शिष्य नागदेव ने उन्हें बचाने की कोशिश की तो सिपाहियों ने उसे डंडों से पीटकर दूर भगा दिया। पल भर की देर किए बिना उस महान दयामूर्ति चक्रधर स्वामी का सिर काट दिया गया। नदी का किनारा था, एक बैरागी उस कटी हुई देह को देख रहा था। सहसा एक और चमत्कार हुआ। सिर धीरे धीरे हिलने लगा। चक्रधर जीवित हो उठे, लेकिन उन्हें वहां और रहना स्वीकार न था। उन्होंने लोगों को ज्ञान का प्रकाश देने का प्रयत्न किया, लेकिन लोगों को अंधकार में रहना ही प्रिय था। सत्य और ज्ञान के भी कितने शत्रु हो सकते हैं। चक्रधर स्वामी हिमालय की ओर चले गए। ऐसा कहा जाता है कि जग को दुख और करुणा से देखते हुए और पाप ताप नष्ट करते हुए वे अभी तक वहां हैं। उन्हें तेरहवीं शताब्दी का गांधी कहा जा सकता है। गुजरात।